Hello Everyone, Welcome to Tripta Innovations आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Radix Accounting Software में Job Card Print from Mill Receive Report को कैसे वियू कर सकते हैं इस रिपोर्ट से आप Job Card Printing कर सकते हैं और साथ में यहाँ पर पर मीटर कॉस्टिंग भी देख सकते हैं Job Card Print from Mill Receive Report के लिए हम यहाँ पर Reports, Textile Trading, Process Report, Cutting Process Report, Job Card Print from Mill Receive पे क्लिक करेंगे Report Criteria Form Open हो जाएगा यहाँ पर टीटेल्स को सिलेक्ट कर लेना है Day Book यहाँ पर F4 की प्रेस करके लिस्ट में से Day Book को सिलेक्ट कर लेना है Next, Date यहाँ जिस Date से लेके जिस Date तक की Report वियू करनी हो वो Date यहाँ सेट कर देनी है Next, Mill, अगर सभी Mills की Report देखनी हो तो All Option को सिलेक्ट करना है अदरवाइस कोई Particular Mill के लिए Equal to Option को सिलेक्ट करके Mill को सिलेक्ट कर लेना है Next, Mill चलान नंबर, यहाँ पर जिस चलान नंबर से लेके जिस चलान नंबर तक की Report वियू करनी हो वो यहाँ पर Enter कर सकते है Next, Party Bill नंबर, यहाँ पर जिस Party Bill नंबर से लेके जिस Party Bill नंबर तक की Report देखनी हो वो यहाँ सेट कर सकते है Next, Weaver, अगर सभी Weavers की Report देखनी हो तो All Option को सिलेक्ट करना है Next, Item, अगर सभी Items की Report देखनी हो तो All Option को सिलेक्ट करना है Otherwise, कोई Particular Item के लिए Equal to Option को सिलेक्ट करके आइटम को सिलेक्ट कर लेना है Next, Lot Number, जिस Lot Number से लेके जिस Lot Number तक की Report देखनी हो वो यहाँ पर सेट कर देना है Next, Print, Date, यहाँ पर जिस दिन Report निकाल रहे है वो Date Report में Print करनी हो तो टिक कर देना है सभी डीटेल सेट करने के बाद अगर हमें यह सभी Criteria को Save करना हो तो यहाँ Save Criteria पर टिक कर देना है जिससे Next Time हम जब भी Report देखेंगे तो यह Criteria As It Is Selected रहेगा जैसे अभी आपने Select किया हुआ है Next Time यहाँ Show Button पर क्लिक कर देंगे Report आ जाएगी Report आ गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं Gray Meters, Gray Amount, Finish Meters, Finish Amount Total Amount होगा Gray Amount, Plus Finish Amount और Total Amount divided by Finish Meters आ जाएगा Cost पर मीटर Next अगर आपको यहाँ पर Report में Columns को Add or List करना हो तो यहाँ Customize बटन पे क्लिक कर देना है Report को Customize कैसे करें उसके लिए वीडियो अविलेबल है, आप वो Refer कर सकते हैं Next अगर हमें Report को Print करना हो तो यहाँ Print आइकन पे क्लिक कर देना है, Report प्रिंट हो जाएगी इस तरह से हम Radix में Job Card Print from Mill Receive Report को View कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो helpful लगाओ तो प्लीज इसे Like, Share and Subscribe जरूर करें Thank you for watching the video